mobile से ईमेल या आईडी या फिर जीमेल आईडी कैसे हटाए, आप मैं आपको बताऊंगा। यदि आप एंड्रॉयड का यूज़ करते हो अपने mobile से जो ईमेल आईडी या फिर जीमेल आईडी को हटाना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। तो ऐसे में फ्रेंड्स मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा कैसे आपको जो है अपनी ईमेल आईडी या फिर जीमेल आईडी को mobile से हटाना है, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। सबसे पहले आपको जो अपनी mobile की जो सेटिंग्स जो है इसको ओपन करना है। तो सिंपल है, आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर दो। तो mobile की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद सबसे नीचे चले जाओ, then आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट के नाम से या फिर आपको ऐड अकाउंट के नाम से, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल के नाम से, तो इस गूगल के नाम से जो ऑप्शन मिल रहा है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ इस ऑप्शन पे। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके mobile में जितने भी ईमेल आईडी होंगे ना तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखो यहाँ पे मेरी प्राइवेसी है, यहाँ पे मैं मेरी ईमेल आईडी को नहीं दिखा सकता। मेरे mobile में बहुत सारी ईमेल आईडी है, मैं आपको ये दिखा नहीं सकता, ठीक है। तो देखो एग्जांपल की तरह मैं आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी देखा दिखा देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे गूगल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो बहुत सारी जो कि ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको जो भी ईमेल आईडी या फिर जीमेल आईडी को जो हटाना है उसको ऐसे क्लिक कर दो। तो देखो क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा अकाउंट एंड साइनिंग का। तो यहाँ पर आपको ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव अकाउंट के नाम से, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव अकाउंट, तो यहाँ पर आपको जो है इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ से जो है अपनी ईमेल आईडी को डायरेक्टली रिमूव कर सकते हो। देखो मेरे mobile से यहाँ से मेरी जो ईमेल आईडी यहाँ से रिमूव हो चुकी है। तो कुछ इस तरीके से ना आप जो है यहाँ पे अपनी जीमेल आईडी या फिर ईमेल आईडी को mobile से रिमूव कर सकते हो। आपके पास चाहे कोई सा भी mobile हो, रेडमी, वीवो, ओप्पो, samsung। तो ये सिंपल तरीका फॉलो करके आप जो है ना अपनी ईमेल आईडी को जो है लॉग आउट कर सकते हो, मतलब रिमूव कर सकते हो अपने mobile से। तो इस ट्रिक को यूज़ करके कमेंट बॉक्स में बता देना। वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और आपका जो भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो। अगर आपको ईमेल आईडी का पासवर्ड पता करना है या फिर जीमेल आईडी को कैसे यहाँ पे लॉगिन करना है, अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आपको ओपन है, कमेंट बॉक्स में आप यहाँ पे लिख दीजिए। आपको नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर बनाएंगे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।